दोस्तों गराबी रिंकु सिंग और सूरे कुमार यादफ को खतरना खिलारी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों बैंगलॉर के मैदान पर पाचवे टी-20 मैच में आई घबंडी ऑस्ट्रेलिया की शामत सूर्या ने चौके छक्कों की जड़ी रगाते हुए तूफानी शदक ठोक रचाय दियास तो इंको ने अपने खौफनाग चखकों से मचाई ऐसी तबाही पल भर में तहस नैस कर दिया विश्व चैंपियन आस्ट्रेलिया का गेंदबाजी पल भर में तहस नैस हो गया और कातिलाना गेंद बाजी का ऐसा जल्वा बिखेरा कि आस्ट्रेलिया का बल्ले बाजी करम तो ताश के बत्तों की तरह बिखर कर रख दिया दोस्तों वर्ल्ड कप 2023 की करारी हार का बदला टीम इंडिया ने बेदर्दी से लिया तीन एक टी-20 सीरीज को अपने नाम करने का आस्टेलिया को बता दिया की दुनिया की निमबर वन टीम कौन है ऐसे मैं अपनी लाज बचाने के इरादे से बैंगलॉर के मैदान पर पांच असद तबाही का मनजर आया जिसने आस्ट्रेलिया की जड़ों को हिला कर रख दिया जिया दोस्तों सूर्या ने अपने चित पर इचित अंदास में पॉइंट के चेतर में खुबसूरत चौका जड़कर अपना खाता खोला दूसरी तरफ रिंकू भी अपनी बारी का इंद कर रहे थे उन्हें ये मौका मिला नेधन एलिस के खिलाफ और पहले ही गेंद पर उनके बल्ले से बिचली कौन थी एलिस की बाउंसर को रिंकू ने मिडविकिट के उपर से स्टेडियम के दूसरे स्टेंड में मारकर अपनी पारी की शांदार शुरूत की थी बस फिर क्या था दोनों को आगास तो मिली चुका था अब इंतिजार था अंजाम का जो आस्ट्रेलिया के लिए तो बिल्कूल भी सही नहीं होने वाले हैं उसके बाद फिर क्या था मिड़ान हो या मिडविकिट या फिर गेंद बास के सिर के उपर से छक्का क्यों ना लगाना हो सुर्या अपने 360 अंदाज में कंगारों की जम कर पिटाई कर रहे थे तो दूसरे चोड से रिंकू उनकी अद्बत बल्लेबाजी का लुटफ उठा रहे थे बहतरीन चक्के से अपना 50 पूरा किया इन दोनों के लाड़ियों के बीच शटक की पार्टनर्शिप हो चुकी थी और अस्ट्रेलिया के कप्तान मैथ्यू वैट उन्हें रोकने के लिए ये हर एक पहतरा आजमा चुके थे लेकिन ये दोनों तो कुछ और ही सोचकर मैदान में उतरे थे अबारी थी जैसन बहरंडॉर्फ की उन पर कहर बनकर तूट पड़े सूरे कुमार यादव जिन से जनके एक ही ओवर में तीन चकों और दो बहतरीन चौकों की बदालत 27 रन बटोर कर सूर्या पांच वे के आकले तक पहुंच चुके थे उन्हें अपना शटक की पारी को उन्होंने आठ कौफनाख चकों और तीन खुबसूरत चौकों से सजाय था रिंगू के पवेलियन लोटते वक्त हर कोई ख़डा होकर उनके सम्मान में तालिया बजा रहा था अब जाकर आस्ट्रेलिया ने थोड़ी रात के सांस ली थी लेकिन उनकी ये खुश के जवाब पत्तर से देते हुए इस घिलाडी ने अपने 360 के अंदाज में घुटने टेके और विगेट के पीछे खौफनाख चक्के से उन्होंने केवल 35 गेंदों पर अपने इंटरनेशनल क्रिकेट का एक और शतक पूरा कर पूरी दुनिया को अपने कदमा पर जुका ल पलेबाजों की पूरी फौर्च थी उन्हें लगा था कि वो इस लक्ष को हासल करने के काबिल हैं करोनों क्रिकेट प्रेमी एक जबरदस्त घमासान के लिए उत्साहित थे लेकिन उन्हें क्या पता था बुकेशेर की तरह भारती के इंदबाज भी तूट पड़ने में सब से बेकरार हैं जी हां ऑस्ट्रेलिया के बलेबाजों ने एक जबरदस्त शुरुवात की थी ऐसे में कफ्तान सूर्या को अपने तुरुप के एकके अक्षर पटेल को आजमाना ही पड़ा और अक्षर ने तो अपने पहले ओवर से ही ऑस्ट्रेलिया की हालत बच्से बत्तर जैसे वो गेंद बाजी में आए उन्होंने पहले गेंद पर ट्रेविस हैट के तीनों विकट उखाड कर अपना खाता खोल लिया था तो वहीं ओवर की आकरी गेंद पर उन्होंने एरण हार्डी को अपने जाल में फजा कर पहले ओवर में ऑस्ट्रेलिया के पूरे टॉप प्रक्टिस मैच को जीत कर पूरे करकेट जगत को हिला कर रख दिया दोस्तों आस्ट्रेलिया इक लाड़ियों के चहरे पर अभी भारती टीम का खौफ देखा जा सकता है टीम इंडिया कुछ इसी तरीके से आस्ट्रेलिया की पांचवे टीट्वेंटी में भी शामिल रहने वाली है लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है कि पांचवे टीट्वेंटी में कौन सा भारती खिलाड़ी बनेगा मैल आफ दा मैच सूर्या रिंकु या फिर कोई और लाए नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद